Namaskar dosto, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, मीन राशि वाले जातकों के लिए 30 और 31 अगस्त यानी महीने के आखिरी ये दो दिन कैसा रहने वाला है तथा इन दो दिनों में ज्योतिष शास्त्र के विद्वानों के अनुसार कुछ ऐसा परिवर्तन होने वाला है जिनके कारण मीन राशि वाले जातकों को जो चाहोगे वो आपको मिलने वाला है। आपके जीवन में आपको खुशियाँ प्राप्त होने वाली हैं, वहीं कई प्रकार के सुख साधनों की प्राप्ति भी आपको होने वाली हैं। आपके व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य में भी परिवर्तन होने वाला है तथा आप अपने जीवन में काफ़ी ज़्यादा तरक्की भी इन दिनों में करने वाले हैं। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिर तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, मीन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि इन दो दिनों में आप लोगों के ऊपर धन की देवी माँ लक्ष्मी जी का आशीर्वाद बना रहेगा, जिसके कारण आपके जीवन में खुशियों की बरसात होने वाली है तथा मीन राशि के लोगों के लिए समय बेहतर रहने वाला है। जो लोग कार्यरत हैं, नौकरी पेशा वाले हैं, उन लोगों के जीवन में इस समय खुशियां अचानक से दस्तक दे सकती हैं। आपके जीवन में आपको लाभ की प्राप्ति होंगी। आप लोगों के लिए समय बेहतर रहने वाला है तथा जो लोग शेयर बाजार से जुड़े हैं उन लोगों को भी लाभ होने की संभावना है। दाम्पत्य जीवन में प्रेम बढ़ने वाला है। माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से आप लोगों की आर्थिक स्थितियां भी मजबूत होने वाली हैं। परिवार में खुशी का माहौल बना रह सकता है तथा पारिवारिक जिम्मेदारियों को पूरा करने की आप कोशिश कर सकते हैं तथा मीन राशि वाले लोगों पर धन की देवी लक्ष्मी जी के आशीर्वाद के कारण उन्हें कुछ अच्छी खबरें मिल सकती हैं। जो आप व्यापारी वर्ग के जातक हैं उन्हें व्यवसाय में भारी धन लाभ हो सकता है और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता के कारण आपका मन प्रसन्न बना रहेगा। आपके कार्य क्षेत्र में विस्तार की संभावनाएं हैं। यदि आपके पास कोई लंबित धन है तो उसे भी आप वापस प्राप्त कर सकते हैं। व्यापार में आपको लाभ की प्राप्ति होंगी। परिवार में खुशी का माहौल बना रहेगा। मीन राशि वाले लोग विदेश यात्राओं पर जा सकते हैं। मीन राशि के जातकों के लिए यह समय काफ़ी बेहतर रहने वाला है। धन की देवी लक्ष्मी जी की कृपा से आप लोगों को धन संबंधित सभी समस्याएं दूर होंगी। नौकरी पेशा वाले व्यक्तियों का तबादला होने का योग बन रहा है। पदोन्नति के साथ साथ आपके सभी विरोधी और शत्रु भी नष्ट होंगे। आपको हर जगह अच्छी खबरें सुनने को मिल सकती हैं, जिनके कारण आप खुशी का अनुभव कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन भी आपका खुशहाल बना रहेंगे। माँ लक्ष्मी की अपार कृपा है, जिनके कारण आपको कार्य क्षेत्र में विस्तार करने के मौके भी प्राप्त होंगे। जो भी धन आपका रुका है उन्हें भी वापस प्राप्त होगा। जो लोग व्यापारी वर्ग के जातक हैं उन लोगों को व्यापार विस्तार करने के मौके प्राप्त हो सकते हैं। भारी लाभ के संकेत हैं। आपको परिवार में खुशी का माहौल बना रहेगा तथा मीन राशि वाले लोग अपनी आय में वृद्धि कर सकते हैं। आपका स्वास्थ्य भी पहले से काफ़ी बेहतर बना रह सकता है तथा आप अपने सपनों को भी फिर से पूरा कर सकते हैं। आप अपने सपनों को संजोकर उनके जीवन में खुशियों की प्राप्ति कर सकते हैं। आप लोगों पर महाकाल का आशीर्वाद बना रहेंगे तथा मीन राशि के लोगों को अपने भविष्य में अपार सफलताएं मिलेंगी। लेकिन आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। यदि आप अपने क्रोध पर नियंत्रण रखते हैं तो आप सबसे बड़ी समस्याओं से बच सकोगे। आपका आने वाला समय खुशी से बीतने वाला है। आपको लाभ मिलने के योग दिखाई दे रहे हैं और आप लोगों की आय में वृद्धि होंगी, जिनसे आप प्रसन्न बने रहेंगे। महाकाल की कृपा से आप अपने काम में सफल होंगे तथा आप लोगों पर महाकाल की कृपा से अपने जीवन में कई बदलाव देख सकोगे। जो लोग व्यवसायी हैं उन्हें व्यापार में भारी धन लाभ होने की संभावना है। आपके जीवन में सभी समस्याएं और परेशानियां समाप्त होंगी। आर्थिक स्थितियां भी मजबूत होंगी। आपको वाहन चलाते समय सावधानी बरतने की जरूरत रहेंगी। आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखने होंगे। महाकाल के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में सफलता की ओर बढ़ सकते हैं। आपको अपने प्रयासों का फल मिलने वाला है। आप अपने उन दोस्तों को विशेष रूप से कार्य कर सकते हैं और मीन राशि पर महाकाल के आशीर्वाद से आपके जीवन में आने वाली बुरी शक्तियां भी दूर होंगी। आपको सफलता के नए कीर्तिमान अवसर प्राप्त होंगे और लाभ उठाने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। मित्रों, मीन राशि वाले जो जातकों को अपने जीवन में आसानी से कार्य करने के मौके प्राप्त होंगे और आप लोगों को शिक्षा के क्षेत्र में बड़ी सफलता मिल सकती है। नौकरी पेशा वाले व्यक्तियों को भी अपने पदोन्नति के मौके प्राप्त होंगे। आपके व्यवसाय में लाभ हो सकता है। महाकाल की कृपा से आपके अचानक धन लाभ हो सकते हैं, जिनके कारण आपका दिल भी खुश बना रहेगा। आपके सपने भी साकार होंगे और आपको सहयोगियों का पूरा सहयोग प्राप्त होंगे। आपके घर में शांति का माहौल बना रह सकता है। परिवार में स्थितियां मजबूत होंगी। आपके जीवन में खुशियां आने वाली हैं। आप एक नया वाहन खरीद सकोगे। आपके दुश्मन आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं, परंतु वे इस कार्य में असफल हो सकते हैं। और बहुत कष्टों के झेलने के बाद 30 और 31 अगस्त के दिन यानी महीने के आखिरी दो दिनों में व्यापार के क्षेत्र में आपको बड़ी सफलता प्राप्त होने जा रही है। आपको अपने हर कार्य में किस्मत का सहयोग प्राप्त होने वाला है। मंगल की सीधी चाल चलने से आपके जीवन में कई बदलाव होने वाले हैं। आपकी आर्थिक स्थितियां तेजी से मजबूत होंगी। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ने वाला है। आपको घर बैठे बैठे कोई बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है और आपकी किस्मत 31 अगस्त से चमकने वाली है। आप लोगों की कुंडली में राजयोग की शुरुआत हो चुकी है। आने वाले महीनों में आप लोगों को इनकम के क्षेत्र में लगातार बढ़ोतरी करने के मौके भी प्राप्त होंगे। आप सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित करते हुए आगे बढ़ेंगे।
आने वाले समय में आपकी आय और पदोन्नति में वृद्धि होगी। कारोबार में नए सौदे को भी अंतिम रूप दे सकते हैं। भविष्य में अत्यधिक लाभ भी अर्जित कर सकते हैं। आने वाले दिनों में आपको सर्वश्रेष्ठ फलों की प्राप्ति होंगी। बेरोजगार युवाओं को अच्छी नौकरी मिल सकती है। आपके समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होंगी। आप अपने सभी सपनों को भी साकार कर सकोगे और आप लोगों को विशेष रूप से इन दो दिनों में अपने जीवन में लाभकारी योजनाओं को बनाने के मौके प्राप्त होंगे। आप जिद्दी स्वभाव को छोड़कर अपने मन को शांत बनाए रखने की अवश्य कोशिश करें। माता पिता की शांति आपको जीवन में लाभ दिलवा सकते हैं। आपके घर में देर है और जीवन में काफ़ी ज़्यादा संभावनाओं को प्राप्त करने के मौके प्राप्त होने वाला है। आप लोगों की किस्मत फिर से पलटने वाली है और बड़ी खुशखबरी भी आपके जीवन में, आपके झोली में आपको प्राप्त होने वाली हैं। बड़े खुशखबरियों को प्राप्त करके आप लाभकारी योजनाओं को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं और समाज में अपने एक अलग पद्धति का निर्माण कर सकते हैं, जो कि मीन राशि के लोगों के लिए काफ़ी शुभ रहने वाला है। मित्रों, इन दो दिनों में आपको अपने कार्य क्षेत्र में, अपने जीवन में अनुकूल परिणामों की प्राप्ति होंगी और 30 और 31 अगस्त के दिन आप अपने सभी सपनों को भी साकार कर सकोगे। सो तथा समाज के लोग आपके जीवन में आपको खुशियाँ दिलाने में आपकी सहायता कर सकते हैं। समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले आपकी इज्जत आसानी से कर सकते हैं। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवासिनी। Namaskar dosto.